Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे viral fever के बारे में, क्योंकि अभी बरसात का मौसम है तो ये जो viral fever है बहुत तेज़ी से हर किसी को हो ही जाता है। तो आइए हम जानते हैं कि viral fever कैसे होता है, क्यों होता है और इसका उपचार कैसे करेंगे, वो सब हम इस वीडियो में जानेंगे। तो जानते हैं तो viral fever क्या है। एक वायरल संक्रमण के कारण शरीर का तापमान बढ़ जाता है। इसमें आमतौर पर थकान होता है, बदन में दर्द होता है, कभी खांसी और गले में खराश जैसे लक्षण शामिल हो सकते हैं। अब हम लोग इसका क्या देखते हैं, कारण देखते हैं कि अगर viral fever हो रहा है तो किस कारण से हो रहा है वो हम लोग देखते हैं। ठीक है, तो किस वजह से हो सकता है, इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण हो सकता है, ओके, कॉमन कोल्ड के कारण हो सकता है, जैसे सामान्य सर्दी, जैसे बरसात का मौसम है तो मौसम के चेंज होने की वजह से हो सकता है, डेंगू वजह से हो सकता है। डेंगू किस वजह से होता है, ये मॉस्किटो के काटने की वजह से होता है। कौन सा मॉस्किटो के काटने की वजह से होता है, ये एडिज मॉस्किटो के काटने की वजह से होता है। चिकनगुनिया, चिकनगुनिया भी किस वजह से होता है, मच्छर के काटने की वजह से चिकनगुनिया होता है। नेक्स्ट है कोविड नाइन्टीन, अगर किसी का इम्यूनिटी कमजोर है तो हो सकता है कोविड नाइन्टीन की वजह से भी हो सकता है। नेक्स्ट क्या है, रिस्पायरेटरी सिंसिटियल वायरस के कारण हो सकता है। अब हम लोग नेक्स्ट क्या देखते हैं, इसका साइन और सिम्टम देखते हैं। अगर किसी को हो गया viral fever तो क्या क्या लक्षण से होगा वो हम लोग देखते हैं। तो पहला क्या होगा, हाई fever होगा, सॉरी हाई टेम्परेचर होगा, जैसे उसका बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज कर जाएगा। ठंड और कपकपाना होगा, मीन्स ठंड देखकर उसका बुखार आएगा, ओके। पसीना आना, उसको पसीना आ सकता है। हेडेक हो सकता है, सर में दर्द हो सकता है, मांसपेशी और जोड़ों में दर्द हो सकता है, ओके। थकान और कमजोरी हो सकता है, सोर थ्रोट हो सकता है, गले में क्या हो सकता है, खराश हो सकता है, क्योंकि मौसम चेंज होगा तो उस वजह से क्या होगा, गला बैठ सकता है उसमें, इस वजह से क्या होगा, गला में खराश आ सकता है। नेक्स्ट क्या है, बहती या भरी हुई नाक, मतलब सर्दी जुकाम हो सकता है, कफ हो सकता है, खांसी हो सकता है, ओके। अब हम लोग देखते हैं अगर किसी को हो गया तो और किसी कोई पर्सन Doctor पास गया, पता कैसे चलेगा कि उसको viral fever हुआ है, तो उसको पता करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, ब्लड टेस्ट करवा सकते हैं। क्या करवा सकते हैं, ब्लड टेस्ट करवा सकते हैं, ओके। हम लोग सीबीसी करवा सकते हैं। सीबीसी में क्या होगा, कंप्लीट ब्लड काउंट होगा, उसमें जितना तरह का ब्लड में प्लेटलेट्स, आरबीसी सब का काउंट बता देगा। डब्ल्यूबीसी अगर बढ़ा रहेगा तो उस वजह से क्या होगा, पता चल जाएगा कि वायरल संक्रमण इस व्यक्ति को हुआ है, ओके। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्या है, आज ज़्यादा Infection किसी को हो गया तो चेस्ट एक्सरे से भी पता चला जा सकता है, ओके। चेस्ट एक्सरे से पता कैसे चलेगा, क्योंकि ज़्यादा Infection हो जाएगा तो चेस्ट जो एक्सरे करवाएंगे तो Infection पता चल जाएगा, ओके।
अब हम लोग नेक्स्ट क्या देखते हैं, इसका treatment देखते हैं, उपचार कैसे करेंगे वो देखेंगे। और किसी पर्सन को viral fever हो गया तो उसको क्या कहेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने के लिए कहेंगे और तरल पदार्थ ज़्यादा से ज़्यादा पानी को सेवन करने के लिए कहेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए, ज़्यादा से डव पी सकते हैं, जूस पी सकते हैं, ये सब पीने के लिए उसको बोलेंगे। और किसी पर्सन को हो गया तो एंटीबायोटिक्स देंगे, जिसमें क्या है पैरासीटामोल देंगे, जिससे क्या होगा बुखार कम जाएगा, टेम्परेचर जो है कम जाएगा। और किसी को ज़्यादा पेन हो रहा है तो उसके लिए क्या देंगे, पेन रिलीफ medicine देंगे, उसमें क्या देंगे, एनाल्जेसिक देंगे, उसमें डाइलोना दे सकते हैं, ट्रामाडोल दे सकते हैं, ये सब medicine हम लोग दे सकते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, और ज़्यादा हो गया तो कफ सिरप दे सकते हैं, ओके, या गले की गोलियां दे सकते हैं जिससे गले का खराश खत्म हो जाए। अब इसका प्रिवेंशन कैसे करेंगे, हाइजीन प्रैक्टिस कहेंगे, ज़्यादा ज़्यादा से साफ़ सुथरा रहने के लिए कहेंगे, हाथ को साबुन और पानी से बार बार धोने के लिए कहेंगे। क्यों धोने के लिए कहेंगे, जिससे क्या होगा, जो Infection है वो आपके अंदर न चला जाए, उसके लिए इसको प्रिवेंशन के लिए कहा जा सकता है। और कोई चीज़ को टच किए तो पहले हाथ पैर धोइए, उसके बाद खाना खाइए, ओके। नेक्स्ट क्या है, गेट वैक्सीनेट। और किसी को इन्फ्लुएंजा के कारण हो चुका है तो इसको क्या कहेंगे, वैक्सीनेशन लगाने के लिए कहेंगे, ओके। नज़दीकी संपर्क से बचने के लिए, अगर किसी पर्सन को सर्दी जुकाम हो गया तो उससे बचने के लिए पर्सन कहेंगे, जिस वजह से वो क्योंकि Viral infection है तो एक पर्सन से अनदर पर्सन में ट्रांसफ़र हो सकता है, ओके। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.